दोस्तों, जब भी भारत के स्वदेशी एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को लेकर चर्चा होता है तो सबसे पहले Tejas mark one, Tejas mark two, AMCA जैसे एयरक्राफ्टों का ही ज़िक्र होता है। पर क्या आप लोगों को पता है कि इन एयरक्राफ्टों से भी अलग भारत के द्वारा और एक स्वदेशी एयरक्राफ्ट को तैयार किया गया है और ये एयरक्राफ्ट फ़िलहाल डेवलपमेंट फ़ेज़ में नहीं है, बल्कि अपने सभी क्रिटिकल पैरामीटर्स को पार करते हुए अब प्रोडक्शन फ़ेज़ में भी आ चुका है। और दोस्तों, अब इस एयरक्राफ्ट को लेकर एक बड़ा खबर आ रहा है कि शायद आने वाले समय में इन एयरक्राफ्टों को indianairforce के बेड़े में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका मिल सकता है। बेसिकली दोस्तों, मैं यहाँ पे जिस एयरक्राफ्ट का ज़िक्र कर रहा हूँ वो है H T T forty basic training aircraft, जिसे कि हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर 40 एयरक्राफ्ट भी कहा जाता है। और ये कोई फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं है, बल्कि एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिसे कि indianairforce के ट्रेनिंग पायलटों के बेसिक ट्रेनिंग के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बनाया गया है। पर रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों को भी शायद आने वाले समय में लाइट अटैक वेरिएंट में कन्वर्ट किया जाए। हालाँकि दोस्तों, ये अभी तक कोई कंफर्म खबर नहीं है और केवल मात्र मीडिया में इसे लेके एक तरीके से चर्चा ही हो रहा है, लेकिन अगर ऐसा होता है तो आने वाले समय में एच टी टी फोर्टी एयरक्राफ्टों का indianairforce में जो भूमिका है वो कई गुना बढ़ेगा। और ऐसा भी नहीं है कि दुनिया में इस तरीके के एयरक्राफ्टों को, मतलब बेसिक ट्रेनिंग एयरक्राफ्टों को कभी भी लाइट अटैक एयरक्राफ्ट के रूप में इस्तेमाल नहीं किया गया है। कई सारे देश ऐसे हैं जो कि अपने बेसिक ट्रेनिंग जैसे एयरक्राफ्टों को अटैक एयरक्राफ्ट के रूप में इस्तेमाल करता है और उसमें कई तरीके के हथियारों का उपयोग करता है। और इसे देखते हुए ही फ़िलहाल सजेस्ट किया जा रहा है कि hindustan aeronautics limited को भी इस चीज़ को लेकर सोच विचार करना चाहिए। अब दोस्तों एच टी टी फोर्टी एयरक्राफ्ट को अगर देखा जाए तो hindustan aeronautics limited के तरफ़ से इसे एक बेसिक ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट के रूप में डेवलप करके एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया गया। और रिपोर्ट के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों के जो फ़र्स्ट फ़्लाइट है वो आज से करीब करीब आठ साल पहले, मतलब थर्टी फर्स्ट मई 2016 में अंजाम दिया गया था और अब तक ऐसे दो प्रोटोटाइपों को निर्माण किया गया है जिसे कि कई दौर के टेस्टों से अब तक गुजारा जा चुका है। वहीं पे इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके आने वाले समय में indianairforce के द्वारा अपने बेड़े के H P T thirty two Deepak एयरक्राफ्टों को रिप्लेस किया जाएगा। और सबसे बड़ा बात यह है कि साल 2021 में इन एयरक्राफ्टों को लेके स्पिन सर्टिफिकेशन के बाद साल 2022 में गवर्नमेंट के तरफ़ से करीब करीब ऐसे 70 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके 860 मिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर भी हस्ताक्षर किया गया। हालाँकि इसके अलावा और अतिरिक्त 36 ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदने का संभावनाएँ है, लेकिन रिपोर्ट में अब दावा किया जा रहा है कि साल 2025 से, मतलब अगले साल से ये जो एयरक्राफ्ट है ये बनके भी तैयार हो जाएगा और indianairforce के बेड़े में ऑपरेशनल भी हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि इन एयरक्राफ्टों के सहारे केवल मात्र indianairforce के द्वारा अपने पायलटों के ट्रेनिंग को ही अंजाम नहीं दिया जाना है, बल्कि एक तरीके से ये indianairforce को आत्मनिर्भर भी बनाएगा। पर दोस्तों, अगर इन एयरक्राफ्टों को लेकर hindustan aeronautics limited को एक्सपोर्ट मार्केट में एक बड़ा सफलता हासिल करना है तो नो डाउट इन एयरक्राफ्टों को केवल ट्रेनिंग एयरक्राफ्टों के रूप में ही तैयार नहीं रखना पड़ेगा, बल्कि साथ ही साथ इन एयरक्राफ्टों को एक लाइट अटैक एयरक्राफ्टों में भी कन्वर्ट करना पड़ेगा, जिस तरीके से कि एम्ब्रेयर की ए ट्वेंटी सुपर टुकानो एयरक्राफ्ट है। बेसिकली दोस्तों सुपर टुकानो एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये भी टर्बोप्रॉप इंजन वाला एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो कि आप HTT-40 एयरक्राफ्टों के साथ डायरेक्ट कंपेयर कर सकते हैं। पर सुपर टुकानो एयरक्राफ्टों का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इन एयरक्राफ्टों को ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि ये हथियारों से लैस है और दुश्मन के क्षेत्र में घुस के ये हमला भी कर सकता है। और दोस्तों इसी क्षमता के कारण सुपर टुकानो एयरक्राफ्टों को कई देशों के द्वारा खरीदा गया है और उसका उपयोग भी हल्के फुल्के लड़ाइयों में किया जाता है। और इसी कारणों के वजह से माना जा रहा है कि अगर HTT-40 एयरक्राफ्टों को भी एक हल्के वजन के अटैक एयरक्राफ्टों में कन्वर्ट किया जाता है तो similar benefit Hindustan aeronautics limited को भी मिलेगा। और HTT-40 एयरक्राफ्टों को अगर एक लाइट अटैक एयरक्राफ्ट में कन्वर्ट करने के लिए इसमें हथियारों का उपयोग किया जाता है तो इन एयरक्राफ्टों को ट्रेनिंग रोल से अलग हटके counter insurgency, close air support और रिकॉनेसन मिशन में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। वहीं पे दोस्तों HTT-40 जैसे एयरक्राफ्ट एक ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट के रूप में डेवलप करने के कारण एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इन एयरक्राफ्टों की जो मैन्यूवरेबिलिटी है वो इसे कॉम्बैट मिशन में भी मदद करेगा। हालांकि इन एयरक्राफ्टों को एक अटैक एयरक्राफ्ट में कन्वर्ट किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा इसके बारे में फिलहाल कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन इससे पहले भी कई सारे खबरों में इस तरीके का सजेशन दिया जा चुका है कि hindustan aeronautics limited को HTT-40 एयरक्राफ्टों को अटैक एयरक्राफ्टों में कन्वर्ट करना चाहिए। फिलहाल दोस्तों HTT-40 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसे ट्विन सीटर एयरक्राफ्ट के रूप में डेवलप किया गया है, जिसके पास करीब करीब 450 किलोग्राम के फ्यूल कैपेबिलिटी और 2800 किलोग्राम के ग्रॉस वेट कैपेसिटी है, जिसके सहारे ये मैक्सिमम 400 किलोमीटर रफ्तार में उड़ान भर सकता है और 1000 किलोमीटर के रेंज में काम कर सकता है। इसमें 1100 हॉर्स पावर के इंजन का उपयोग किया गया है और ये करीब करीब प्लस सिक्स जी से लेकर माइनस थ्री जी तक के दबाव झेल सकता है। हालांकि दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को अभी तक कोई अटैक एयरक्राफ्ट में कन्वर्ट नहीं किया गया है और ना ही इसमें अभी तक किसी भी तरीके का कोई हथियारों का उपयोग किया गया है, लेकिन एक्सपर्टों का मानना है कि अगर ऐसा होता है तो इन एयरक्राफ्टों में आसानी से गन, रॉकेट और बॉम्ब्स को लगाया जा सकेगा। इवन एयरक्राफ्टों के अंडर फ्यूसलाज और अंडर विंग में करीब करीब 1000 किलोग्राम तक बॉम्ब मतलब हथियारों को आसानी से इंटीग्रेट किया जा सकेगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे HTT-40 एयरक्राफ्टों को अगर ट्रेनिंग एयरक्राफ्टों में कन्वर्ट किया जाता है तो नो डाउट इससे hindustan aeronautics limited को एक्सपोर्ट मार्केट में बेनिफिट मिलेगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ भारत के और एक प्राइवेट सेक्टर कंपनी के तरफ से स्वदेशी हथियारों के रिक्वायरमेंटों को पूरा करने के लिए एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट किया गया है। दोस्तों मैं यहाँ पे जिस कंपनी का जिक्र कर रहा हूँ असल में वो जिंदाल डिफेंस है, जिसके तरफ से टी फोर राइफल का निर्माण किया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल कंपनी के तरफ से इंडियन आर्मी के टेस्टिंग और क्लियरेंस का इंतजार किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के कई सारे प्राइवेट सेक्टर कंपनी ऐसे है जो कि लगातार आर्म फोर्सेस के लिए अलग अलग हथियारों का डेवलपमेंट कर रहा है, जिनमें अब जिंदाल डिफेंस का भी नाम शामिल हो चुका है। और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो टी फोर असॉल्ट राइफल है, इसे बेसिकली एक ब्राजीलियन कंपनी के साथ मिलकर ज्वाइंट डेवलप किया गया है। और दोस्तों, ये टी फोर असॉल्ट राइफल को लेके ये भी दावा किया जा रहा है कि फ़िलहाल इसके कई सारे टेस्टिंग को मतलब इंटरनल टेस्टिंग को जहाँ पे अंजाम दिया गया है तो वहीं पे रिपोर्ट के मुताबिक ये जो डेवलपमेंट है, ये खाली जिंदाल डिफेंस के लिए ही एक बड़ा अचीवमेंट नहीं है, बल्कि ये भारत को आत्मनिर्भर भी कर सकेगा और इंडियन आर्मी के एक जो चार लाख पच्चीस हज़ार असॉल्ट राइफलों के रिक्वायरमेंट है, उसमें भी इन हथियारों का एक महत्वपूर्ण भूमिका हो सकता है। हालाँकि दोस्तों, कुछ मीडिया रिपोर्टों में यह तक दावा किया जा रहा है कि ये टी फोर असॉल्ट राइफलों को लेकर कई तरीके के टेस्टिंग को अंजाम दिया जा चुका है, जिनमें अलग अलग कंडीशन में हथियारों को बेहतरीन ढंग से जांचा जा चुका है ताकि ये इंडियन आर्मी के टेस्टिंग में खड़े उतर सके। और वहीं पे ये भी दावा किया जा रहा है कि ऐसे जो टेस्टिंग है, ये आने वाले समय में इंडियन आर्मी के टेंडर में गनों को बेनिफिट देगा। पर रिपोर्टों के मुताबिक ये भी दावा किया जा रहा है कि यह टेस्टिंग इंडियन आर्मी के सुपरविजन में हुआ है, जो कि एक तरीके से इन हथियारों की संभावनाओं को और बढ़ाता है। पर दोस्तों, अगर इन हथियारों के प्रोडक्शन को शुरू करना है तो उससे पहले इंडियन आर्मी के सर्टिफिकेशन या फिर कहे तो क्लियरेंस का आवश्यकता पड़ेगा और तभी जाके इन हथियारों का मतलब टी फोर असॉल्ट राइफलों के लार्ज स्केल प्रोडक्शन शुरू हो सकता है। फ़िलहाल दोस्तों, जनरल डिफेंस के लिए भी ये एक बहुत ही क्रूशियल समय है, क्योंकि अगर इन हथियारों को लेकर इंडियन आर्मी के क्लियरेंस मिल जाता है और ये साढ़े चार लाख हथियारों के टेंडर में जनरल डिफेंस को एक मौका मिलता है तो नो डाउट भारत के बड़े बड़े डिफेंस सेक्टर कंपनियों के साथ जनरल डिफेंस भी कंपटीशन में आ जाएगा और आने वाले समय में और भी कई तरीके के हथियारों के डेवलपमेंट में कंपनी के तरफ़ से काम किया जा सकेगा। फ़िलहाल दोस्तों टी फोर असॉल्ट राइफल को लेकर ज़्यादा कोई जानकारी तो नहीं है, लेकिन रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो असॉल्ट राइफल है, इसे state of the art technology से बनाया गया है और इसमें modular design, enhance durability, precision और एक्यूरेसी के साथ साथ कई तरीके के और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का भी उपयोग किया गया है। हालाँकि दोस्तों, अगर गनों के स्पेसिफिकेशन को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक एम फोर राइफलों के ही डिज़ाइन के बेस पे है, जो कि साल 2017 में पहली बार ब्राजीलियन कंपनी के तरफ़ से तैयार किया गया था और ये राइफल बिना मैगजीन के करीब करीब 3.05 किलोग्राम वज़न का है, जबकि इसका जो लेंथ है मतलब इसके बेसिक वेरिएंट जिसे कि टी फोर फोर्टीन फाइव कहा जाता है, वो करीबन 870 मिलीमीटर लंबा और टी फोर इलेवन फाइव जो है वो करीब करीब 811 मिलीमीटर लंबा है। हालाँकि इसका जो बैरल लेंथ है वो करीब करीब 292.1 मिलीमीटर मतलब 11.5 इंच का है, जबकि दूसरे वेरिएंट का लंबाई करीबन 14.5 इंच का है। दोस्तों, ये असॉल्ट राइफल 5.56 बाई 45 मिलीमीटर के नेटो कैटरेज का इस्तेमाल करता है और इसमें गैस डायरेक्ट इंपेंजमेंट टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। दूसरी तरफ़ दोस्तों, ये 30 राउंड के बॉक्स मैगजीन का उपयोग करता है। हालाँकि इसका जो रेंज है वो कितना है इसके बारे में फ़िलहाल जानकारी नहीं है, लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक ये जो असॉल्ट राइफल है जिसका ब्राजीलियन वर्जन केवल मात्र ब्राज़ील की तरफ़ से ही उपयोग नहीं किया जा रहा है, बल्कि फिलीपींस आर्मी, सेनेगल्स के आर्म फोर्सेस और यूनाइटेड स्टेट के द्वारा भी करीब करीब 37 ऐसे टी फोर असॉल्ट राइफल को अपने पब्लिक सेफ्टी डिपार्टमेंट और अन्य डिपार्टमेंटों के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के ये जो टी फोर राइफल है, क्या ये इंडियन आर्मी की तरफ़ से खरीदने को लेकर क्लियरेंस दिया जा सकता है या नहीं, कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।